नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक नए वीडियो में। तो आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप दो मिनट में अपना फेसबुक अकाउंट कैसे डिलीट करेंगे। तो आप लोग इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा, स्किप बिल्कुल भी मत कीजिएगा। हम आपको लेके चलेंगे अपने मोबाइल स्क्रीन पे। सो गाइस, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं, हम आ चुके हैं अपने मोबाइल स्क्रीन पे। सबसे पहले हम यहाँ से अपना फेसबुक एप्लीकेशन ओपन कर लेंगे और यहाँ पर हम आपको अपनी प्रोफाइल भी दिखा देते हैं। यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे छः सौ इक्यानवे हमारे फ्रेंड्स हैं और यह डी एस पटेल दया जोन के नाम से हमारा अकाउंट है और इसको अब हम डिलीट करके दिखाएंगे आप लोगों को दो मिनट के अंदर। तो आपको क्या करना है, यहाँ थ्री डॉट पर क्लिक कर देना है। थ्री डॉट पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको एक सेटिंग का ऑप्शन दिख जाएगा। सिंपली आपको यहाँ सेटिंग वाले ऑप्शंस पर क्लिक कर देना है। सेटिंग वाले ऑप्शंस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे, यहाँ पर सबसे ऊपर आपको दिख जाएगा सेटिंग एंड प्राइवेसी। उसके अंदर आपको यहाँ पर दिख जाएगा पर्सनल डिटेल्स। तो यहाँ आपको पर्सनल डिटेल्स पर क्लिक कर देना है। पर्सनल डिटेल्स पर क्लिक कर लेने के बाद यहाँ पर आपको फिर से दिख जाएगा अकाउंट सेटिंग में पर्सनल डिटेल्स। आपको दोबारा यहाँ पर्सनल डिटेल्स पर क्लिक करना है। तो जैसे आप लोग फिर से पर्सनल डिटेल्स पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको दिख जाएगा कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन। यहाँ पर हमारी ईमेल आईडी दिख रही है, हमारा मोबाइल नंबर दिख रहा है, हमारा डेट ऑफ बर्थ दिख रहा है। उसके नीचे यहाँ पर आपको दिख जाएगा आइडेंटिटी कंफर्मेशन। उसके नीचे यहाँ पर आपको दिख जाएगा अकाउंट ओनरशिप एंड कंट्रोल। तो सिंपली आपको क्लिक कर देना है अकाउंट ओनरशिप एंड कंट्रोल पर। तो यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे मोनेटाइजेशन, उसके नीचे यहाँ पर आपको दिख जाएगा एक ऑप्शन डीएक्टिवेशन और डिलीशन। सिंपली आपको यहाँ डीएक्टिवेशन और डिलीशन पर क्लिक कर देना है आपको। तो जैसे आप लोग क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपकी फिर से प्रोफाइल खुलकर आ जाएगी। आपको यहाँ प्रोफाइल के सामने टैप कर देना है। तो जैसे आप लोग प्रोफाइल के सामने टैप करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने दो ऑप्शंस खुल कर आएंगे। एक तो ऊपर आपको दिख जाएगा डीएक्टिवेट अकाउंट, उसके नीचे आपको दिख जाएगा डिलीट अकाउंट। तो यह बाय डिफॉल्ट डीएक्टिवेट पर सेलेक्ट रहता है। अगर आप अपना अकाउंट परमानेंटली डिलीट करना चाहते हैं तो यहाँ नीचे डिलीट अकाउंट को सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ नीचे कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप लोग कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपके सामने चार पांच ऑप्शंस खुल कर आएंगे कि आप इस अकाउंट को क्यों डिलीट करना चाहते हैं, यानी कि फेसबुक आपसे रीजन मांग रहा है। तो अगर आप कोई रीजन इनमें से देना चाहते हैं तो ठीक है, अगर नहीं देना चाहते हैं तो आपको यहाँ कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप लोग कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको दिख जाएगा परमानेंटली डिलीट अकाउंट। आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे आ जाना है अगर आप लोग अपना अकाउंट परमानेंटली डिलीट करना चाहते हैं, और यहाँ नीचे आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप लोग कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे, अब यहाँ पर आपके फेसबुक का जो भी आपने पासवर्ड बनाया हुआ था उस पासवर्ड को यहाँ पर डाल देना है। तो हम यहाँ पर डाल लेते हैं अपना पासवर्ड। तो यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे पासवर्ड डालने के बाद यहाँ पर आपको दिख जाएगा कन्फर्म परमानेंट अकाउंट डिलीशन। वह यहाँ नीचे आपको फिर से दिख जाएगा डिलीट अकाउंट और कैंसिल। तो अगर आपको अकाउंट डिलीट ही करना है तो यहाँ आपको फिर से डिलीट पर क्लिक कर देना है।
तो जैसे ही आप डिलीट पर क्लिक करेंगे आपका जो अकाउंट है वह डिलीट हो जाएगा। लेकिन आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि आपको फिर से इस अकाउंट को 30 दिन के अंदर लॉगिन दोबारा नहीं करना है। अगर आप लॉगिन करेंगे दोबारा तो यह जो आपका अकाउंट है वहाँ पर ऑप्शन आएगा कि आप इस अकाउंट को फिर से कंटिन्यू कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर अगर हम फिर से इस अकाउंट को अगर लॉगिन करने की कोशिश करते हैं तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुल कर आएगा, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं। तो इस प्रकार से आप लोग अपना Facebook account permanently delete कर सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि इस प्रकार की इन्फॉर्मेटिव वीडियो हम हमेशा आपके लिए लेकर आते रहते हैं। तो हम आपसे मिलेंगे बहुत ही जल्द एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक आप अपना ख्याल रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, बने रहिए IT Masti YouTube channel साथ। Thanks for watching, bye bye, जय हिंद, वंदे मातरम।